वेलकम इने के study 1024 में हुए एक यादा और इस वीडियो में देखना वाले है class 8 के exercise 8.3 के question number 12 का solution और इससे पहले मैं ने इस chapter के जितनी वीडियो बनाई है उनसे अभी का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा या फिर यहाँ पर ज्वाई बटन होता है यहाँ से भी आपने को देख सकते हैं तो देखिए इस question में मैं से बोला गया है a scooter was brought at rupees 42,000 its value depreciated at the rate of 8% per annum find its value after one year मतलब कि कोई scooter है जो की 42,000 यानि 42,000 रुपीस में खरीदा जाता है और जो इसकी value है वो घटती जा रही है at the rate of 8% से जैसे से scooter पुराना होगा value तो घटेगी उसकी बढ़ेगी तो नहीं हमें बताना है कि एक साल के बाद जो इसकी value है वो कितनी रह जाएगी तो यहाँ पर देखिए जितने में scooter खरीदा गया उसको principal बोल देते हैं तो principal की value होगी 42,000 यानि की 42,000 रुपीज ठीक है और जो rate है वो कितना है rate है 8% पर एनम और आपको याद रखना है कि इस rate से क्या हो रहा इस rate से decrement हो रहा है, increment नहीं हो रहा, value घट रही है ठीक है न इसलिए मैंने downward arrow बना है ताकि आपको याद रहे कि इस rate से value घट रही है ठीक है न और इसके अलावा आप देखो हमें क्या निकालना है कि इसकी value कितनी लेंगी 1 year के बाद तो मतलब जो n है उसकी value कित P bracket के अंदर 1 और यहां पर क्या आता है R divided by 100 यहां आपने plus पड़ा है ठीक है लेकिन इस case में हम यहां पर plus ना लिखे क्या लिखेंगे minus Q क्यूंकि इस rate से increase नहीं हो रहा है इस rate से decrease हो रहे है तो जो भी rate वाला factor है वो कहां पर आएगा minus में आएगा ठीक है बस इतना सा change है और power N रहेगी तो यहां भी आप N लगा दो ठीक है ना फिर से बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर इस rate से decrease हो रहा है value घट रही है बढ़ नहीं रही है इसलिए हम यहां पर minus लगाएंगे ना की plus ठीक है बस इतना सा change है आप देखो यहां से amount जो भी हो कितना हो जाएगा P, P की 42,000 और यहां पर 1 minus R, R की value कितनी 8% divided by 100 N की value कितनी है 1 है ठीक है तो यहां से आप देखो क्या कर सकते हो जहां पर 42,000 है इसको आप ऐसी रहने दो तो यहां मैंने लिख दिया 42,000 100 को 1 से multiply करो 100 1 जा 100 और यहां पर 8 minus होगा ठीक है ना 100 1 जा 100 minus 8, 100 minus 8 कितना होता है 92 divided by कितना 100 और पावर जो बन थी उससे कोई फर्ग यहां पर नहीं पड़ेगा value यही रहेगी ठीक है अब इसके बाद देखो हम क्या कर सकते हैं यहां पर आप क्या करो 20 से 20 कैंसिल आउट कर दो जब आप यह कर दोगे तो आपके पास क्या बचेगा यहां बचेगा 420 इंटू में यह स्कूटर इस इकवल टू 38,640 रूपीज तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं भी रगले वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई